दोस्तों, आपकी scooter की सर्विस के दौरान एक बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेप होता है जिसको हम जनरली इग्नोर कर देते हैं, वो है gear oil change को लेके। तो दोस्तों, यदि आपकी scooter में जो gear oil है वो किसी वजह से कम हो जाता है या आपके Gearbox से ड्रेन आउट हो जाता है, तो इसकी वजह से आपकी जो बेयरिंग्स हैं जो कि Gearbox में लगी रहती हैं या जो गियर्स हैं वो Gearbox के गियर्स जो हैं डैमेज हो सकते हैं। तो इसलिए आपको हमेशा मेक श्योर करना है कि आपका जो gear oil का लेवल है वो हमेशा प्रॉपर रहना चाहिए। आप में से बहुत लोग अक्सर जो है इस gear oil के लेवल को चेक नहीं करते हैं, जिसकी वजह से जो हमारी गियर्स की बेयरिंग होती हैं एज वेल एज जो हमारे गियर्स होते हैं वो डैमेज हो जाते हैं। तो इसलिए हमेशा आपको मेक श्योर करना है कि आपका जो gear oil का लेवल है वो प्रॉपर रहना चाहिए और आप टाइम टू टाइम जो है अपनी gear oil को रिप्लेस भी करें। तो जनरली जो है हर 15,000 किलोमीटर पे आपको एक बार जो है अपना gear oil जो है वो रिप्लेस कर देना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि किस प्रकार से हम अपने gear oil को जो है रिप्लेस कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो में बने रहिए मेरे साथ। तो आज की इस वीडियो में हम यूज़ करने वाले हैं गो मैकेनिक का A T W ninety G L four gear oil. ये स्पेशली कार के डिज़ाइन कार के लिए डिज़ाइंड है, लेकिन आप इसे जो है अपने scooter में भी यूज़ कर सकते हैं। जो कैस्ट्रॉल का ए टी डब्ल्यू नाइन्टी वाला आता है वो भी सिमिलर इसी की तरह है। वो स्पेशली यहाँ जो हमारे मार्केट में है वो अवेलेबल नहीं है, तो इसलिए मैं इस वाले gear oil को यूज़ कर रहा हूँ। ये वन लीटर का पैक है और इसका जो ओरिजिनल एम आर पी है वो थ्री थर्टी एट के आसपास है, लेकिन आप इसे जो है फ़्लिपकार्ट से परचेज़ कर सकते हैं for a price of two fifty rupees. तो टू फिफ्टी रुपीज़ में आप इसे इज़िली परचेज़ कर सकते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट इफ़ेक्टिव है। इसके बाद मेरे पास जो ऑयल को रिफ़िल करने के लिए एक ऑयल कैन है यहाँ पर, जिसकी मदद से हम जो है ऑयल को रिफ़िल करेंगे। तो सॉरी, यहाँ पर थोड़ा सा gear oil गिर चुका है, तो इसी जो है ऑयल कैन की मदद से हम जो है gear oil को रिफ़िल करेंगे। तो काफ़ी ज़्यादा एर्गोनॉमिक वाइज सही है ये ऑयल कैन. तो यदि आप ऑयल कैन नहीं है आपके पास तो आप सीरिंज का भी यूज़ कर सकते हैं, फिफ्टी एम एल का, वो ईज़िली आपको जो है सिक्सटी रुपीज़ में मिल जाएगा, तो आप उसका यूज़ भी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं हम किस प्रकार से gear oil को रिप्लेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर दो बोल्ट हैं, एक ड्रेन बोल्ट है, दूसरा फिलर बोल्ट है। तो ड्रेन बोल्ट के नीचे आपको इस प्रकार का जो है कंटेनर रख लेना है, जिसमें कि मार्किंग इंग्रेव्ड हैं। और यहाँ पर जो है मैं ट्वेल्व मिलीमीटर का सॉकेट यूज़ करूँगा और इसको एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जो है ट्विस्ट कराऊंगा। और आपको ध्यान रखना है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ट्विस्ट कराएगा क्योंकि एल्यूमिनियम के थ्रेड हैं। तो अगर आप क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इसे खोलेंगे तो डैमेज हो सकते हैं। सिमिलरली हम जो है फिलर बोल्ट को भी खोल लेंगे, तो इस प्रकार से ईजिली खुल जाएंगे। ना हम जो अपना ड्रेन बोल्ट है उसको पूरी तरीके से लूज़ कर लेंगे और इसमें एक वॉशर भी लगा रहता है जो कि ऑयल को सील करता है।
और हम दोनों बोल्ट को थोड़ा थोड़ा करके लूज़ कर लेंगे, क्योंकि हम जब बाद में जो है ऑयल ड्रेन हो जाएगा तो हम फिलर बोल्ट को भी पूरी तरीके से लूज़ कर लेंगे। तो इसके नीचे मैंने कंटेनर रख लिया है। नाउ जो हमारा ड्रेन बोल्ट है उसको पूरी तरीके से लूज़ कर लूँगा मैं। और जैसे आप इसको पूरी तरीके से लूज़ करेंगे तो आपका जो ऑयल है gear oil वो ड्रेन होना शुरू हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपका gear oil जो है ड्रेन हो जाएगा। ये जो कंटेनर है इसमें मार्किंग भी इंग्रेव्ड है एमएल में, तो हमें पता भी चल जाएगा कि कितने एमएल हमारा जो है gear oil हमारे गियर बॉक्स में था। सिमिलरली हम जो है फिलर बोल्ट को भी खोल लेंगे ताकि जितनी भी एयर है वो निकल जाए और जो हमारा gear oil है वो पूरी तरीके से ड्रेन आउट हो जाए। तो इस प्रकार से फिलर बोल्ट भी खुल जाएगा। ना हम जो है अपने gear oil को ड्रेन होने देंगे। तो थोड़ा सा आप टायर को रोटेट करा लीजिएगा, जिससे कि अंदर जो गियर्स हैं उनके बीच मूवमेंट हो और हमारा जो gear oil है वो पूरी तरीके से ड्रेन आउट हो जाए। तो इस प्रकार से हमारा जो gear oil है वो पूरी तरीके से ड्रेन आउट हो जाएगा। थोड़ा सा आपको मूवमेंट देना है और आपका gear oil जो है पूरी तरीके से ड्रेन आउट हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर हमारा जो है gear oil ड्रेन हो गया है। तो आप देख सकते हैं जो gear oil है यहाँ पर वो अप्रॉक्सीमेटली जो है 110 ml निकला है, जिसमें कि 10 ml कम है, थोड़ा कम चलता है 10 ml तक। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका कलर काफ़ी ब्लैकिश हो गया है, काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा था मैं इसलिए। ना हम अपना gear oil का जो सबसे पहले हमारा ड्रेन बोल्ट था उसको जो है वापस से टाइट कर लेंगे। और टाइट करते वक्त आपको सिर्फ इस चीज़ का ध्यान रखना है, इसको आपको ओवर टाइट नहीं करना है, क्योंकि थ्रेड जो है एल्यूमिनियम के हैं और एल्यूमिनियम और ज़्यादा टॉर्क की कभी भी आपस में नहीं बनती है, तो इसलिए आपको इसको सफिशिएंट टॉर्क पे टाइट करना है। एक बार ये सफिशिएंट टॉर्क पर टाइट हो जाए फिर हम अपना gear oil जो है रिफ़िल कर सकते हैं। तो जो मैंने आपको ऑयल कैन दिखाया था उसकी मदद से हम 120 ml जो है gear oil इसमें रिफ़िल करेंगे। तो gear oil रिफ़िल करते वक्त आपको ध्यान रखना है कि आप स्लोली जो है gear oil को जो है पोर करें या फिल करें। तो इससे होगा क्या कि जब भी आप आपका 120 ml पूरी तरीके से रिफ़िल हो जाएगा तो जो gear oil है वो फिलर जो हमारा बोल्ट लगता है जहाँ पर वहाँ से निकलना शुरू हो जाएगा। तो एक बार आपका जो gear oil है वो निकलना शुरू हो जाए तो समझ जाएगा कि आपका जो gear oil है वो पूरी तरीके से रिफ़िल हो गया है। उसके बाद आप उसके ऊपर एक फिंगर रख के फिर आप जो है आपका जो फिलर बोल्ट है उसको वापस से टाइट कर सकते हैं। तो जल्दी से हम इस प्रोसेस को कर लेते हैं।
तो अभी हमारा जो gear oil है वो पूरी तरीके से रिफ़िल हो चुका है। तो यहाँ पर मैं एक फिंगर रख लूँगा और फिर जो हमारा 12 मिलीमीटर का फिलर बोल्ट था उसको वापस से टाइट कर लूँगा। और इस प्रोसेस को आपको जो है क्विकली करना है, नहीं तो पूरा जो gear oil है वो ड्रेन आउट हो सकता है। तो इसलिए आपको इस प्रोसेस को फास्ट तरीके से करना है। तो एक बार आपका जो फर्स्ट थ्रेड है टाइट हो जाए, फिर आप इसको प्रॉपरली जो है टाइट कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप जो है 12 मिलीमीटर का सॉकेट का यूज़ कर सकते हैं और जो है इसको प्रॉपरली टाइट कर सकते हैं। तो इस प्रकार से हमारा जो gear oil है वो सक्सेसफुली रिफ़िल हो चुका है।